हेलो दोस्तो मैं लच्मर्ण से नहीं लच्मर्ण हेल्ट से दोस्तो आज हम फिर्ण से लेकर आए आपके लिए एक हेल्थ संब्धित वीडियो दोस्तो कापी समय के बाद मैं आपके सामने एक हेल्थ संब्धित वीडियो लेकर आ रहा हूं दोस्तों आप वीडियो को ज्याद 80% आयोडीन पाया जाता है ऐसा जबकि हमारे सरीर में 80% मात्रा में आयोडीन की मात्रा होती है ऐसे में जब हमारे सरीर में आयोडीन की कमी आ जाती है तब थाइराइड ग्रंती में सूजन आ जाती है केकारण हम्हारे body thyroid rog से गिर्सित हो जाती है। jumps old town moy कुमी से बच्छों या bad में या महिळा में या पुर्स में नहीं कि सकता है, shooting कि कमी के व हुजवार्ण क कमी आ जाती है तब thyroid hormone का निर्मान पनद हो जाता है, जिसके कारण हमारी body thyroid rog से गिर्सित हो जाती तो दोस्तों अब हम बात करेंगे थाइराइड रोग के क्या लक्षन होते हैं जिससे कि हमां हमें पता लगा सकते हैं कि हमें थाइराइड रोग हो चुका है दोस्तों थाइराइड रोग को हम आवटू का रोग भी कहते हैं जिसको हम देशी वहिशा में बोलते हैं अब हम बा से गिर्शित होता है उसका बजन बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाता है जिसके कारण उसका मोटा पा कापी ज्यादा हो जाता है आवाज का भारी पन हो जाना और आवाज का लडखड़ाना जैसे कि तोचा का रूखापन या तोचा बिल्कुल ड्राई हो जाना और बालों का कापी मोटा हो जाना और बॉडी में कपज की सिकायत रहना और बॉडी बिल्कु corona जैसे इसित्ति अधिती हो जाती है जिसके कारण आनम बिल्कुल सबकुष बुरा लगने लगता है और जैसे आध्वीट का धीमा हो जाना और रख्त में कॉल्स्ट्रोल का इस्तर कापी बढ़ जाना यह थाइराइड के मुख्य लक्षण होते हैं दोस्तों अब हम बात करते हैं थाइराइड ड्रोक से हमें और भी कुछ परिशानी होती है जैसे कि बोडी में चलचड़ापान होना और नीन नहीं आना या ज्यादा नीन आना य